Welcome friends Self Adhyan पर excel tutorial में जो हम असाइनमेंट सीरीज को सीख रहे हैं उसमें आज नंबर 10 का असाइनमेंट data validation को हम डिस्कस करेंगे। Data validation बेसिकली हम सेल पर रिस्ट्रिक्शन लगाने के लिए यूज़ करते हैं और किस तरीके के डेटा हम डालना चाहते हैं उस तरीके की सेटिंग हम सेल के ऊपर करते हैं। उसी से रिलेटेड छः क्वेश्चन आप देख सकते हैं नीचे दिए गए हैं, जिसमें से आज की क्लास में हम स्टार्टिंग के थ्री क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन और इन सबको सीखने के बाद आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से ये excel assignment को डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद आप अपना खुद से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो आइए क्वेश्चन नंबर वन में हम देखते हैं। यहाँ पर लोन अमाउंट हमें डालना है, लेकिन कंडीशन ये है कि हमें अमाउंट जो डालना है वो पचास हजार से ऊपर का होना चाहिए। तो यहाँ पर हमें रिस्ट्रिक्शन डालनी है कि पचास हजार से नीचे का अमाउंट ना ले, पचास हजार से ऊपर का ही अमाउंट यहाँ पर डले। तो हमें यहाँ पर जाना होगा डेटा टैब के अंदर और जाना होगा डेटा टूल सेक्शन में data validation. जैसे ही हम data validation पे जाएंगे, हमें यहाँ से अलाउ में परमिशन देनी है कोई भी नंबर डालने की, होल नंबर हमें यहाँ पर लेना है। उसके बाद हम जो नंबर लेना चाहते हैं वो ग्रेटर देन होना चाहिए फिफ्टी थाउजेंड से। ये हमने यहाँ पर अपनी कंडीशन दी है। अगर ऐसा नहीं होता, अगर जो नंबर है वो लेस देन रहता है पचास हजार से, तो हम यहाँ पर एरर अलर्ट में ऑप्शन में स्टॉप का एक मैसेज देंगे और स्टॉप का मैसेज डलवाने के बाद यहाँ पर लिमिटेशन का एक मैसेज हम डाल देते हैं, लिमिट अंडरफ्लो, यानी कि आपने यहाँ पर डाल दिया है this number cannot be less than fifty thousand. तो ये आपने यहाँ पर कोई भी कस्टम मैसेज डाल दिया है, आप नहीं भी डालेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको सेटिंग करनी है ये वाली। और जैसे ही आप ओके प्रेस करेंगे, यहाँ हमारा अब अगर नंबर पचास हज़ार से ऊपर का डाला जाता है तो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर नंबर पचास हज़ार से नीचे का होगा तो हमें ये मैसेज जो हमने कस्टम मैसेज डाला है वो हमें शो होगा और स्टॉप का एक यहाँ पर अलर्ट आ रहा है। इसका मतलब अगर हम रिट्राई भी करेंगे तो नंबर पास नहीं होगा और कैंसिल करने पे हमारा नंबर वही पुराने वाला जो होगा वो दिख जाएगा, या आप जो भी अपडेट करना चाहें पचास हज़ार से ऊपर का अपडेट कर सकते हैं।
नीचे की तरफ हमें दिया गया है इंटरेस्ट रेट पर एनम हमें यहाँ पर डालना है और यहाँ पर जो परसेंटेज है वो 5 से 12 परसेंट के बीच ही हमें डालना है। उसके लिए हमें जाना है data validation पर और यहाँ से रखना है डेसिमल। डेसिमल में हमें देना है बिटवीन 5 परसेंट से, यानी कि 0.05 परसेंट से आपको डिवाइड करके जो वैल्यू है वो डालनी है और बिटवीन होना चाहिए 0.12। अब जैसे ही आप ओके करेंगे वो कंडीशन यहाँ पर एक्सेप्ट हो जाएगी। आप चाहें तो एरर अलर्ट में भी मैसेज डाल सकते हैं, जो मैसेज आप डिस्प्ले कराना चाहें। जैसे ही ओके प्रेस करेंगे, सपोज हमने यहाँ पर डाला 6 परसेंट, ये पास हो चुका है। हमने डाला 2 परसेंट, ये पास नहीं होगा। तो एज पर कंडीशन हमारी अगर वैल्यू नहीं है तो मैसेज हमें डिस्प्ले करेगा, एरर देगा और वो पास नहीं होगा। नीचे की तरफ हमें अलाउ करना है 5 से 10 तक, डेसिमल अलाउ नहीं करना, सिर्फ नंबर अलाउ करना है ईयर का। फिर से जाना है data validation पर और यहाँ से रखना है वो नंबर, बिटवीन होना चाहिए 5 टू 10। और जैसे ही हमने यहाँ पे ओके किया, हमारा यहाँ पर कोई भी वैल्यू अगर हम डालते हैं 10 से ऊपर पास नहीं होगा, बिटवीन 5 टू 10 होगा वो पास हो जाएगा। अब हमें फार्मूला निकालना है इंटरेस्ट का, जिसका सिंपल फार्मूला है लोन जितना लिया है उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए इंटरेस्ट से इनटू ईयर। यहाँ से हमें डालना है, मल्टीप्लाई करना है 6 परसेंट मल्टीप्लाई 5, ये हमारा निकल के आ चुका है इंटरेस्ट। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन जिस पे हमने वैलिडेशन लगाना सीखा। इसी तरीके से हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, जहां पे हमें नंबर जो होना चाहिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से अबव का होना चाहिए। सेम कंडीशन है जो अपनी हमने पढ़ा था, data validation पे जाना है, होल नंबर लेते हुए हमें डाल देना है ग्रेटर देन यहाँ से वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का। उसके बाद हमें यहाँ पर अगर कोई भी वैल्यू डालते हैं बिटवीन यहाँ पर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से बिलो तो वो पास नहीं होगा। वन लाख फोर्टी थाउजेंड डालते हैं ये भी नहीं होगा। वन लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड डालते हैं वो पास हो जाएगा। अब टाइप ऑफ लोन हमें यहाँ पर पास कराना है, या तो टर्म लोन या overdraft as per D two and D three value. आप देख सकते हैं डी कॉलम में यहाँ पर मेंशन है टर्म लोन और ओवरड्राफ्ट, तो इनमें से कोई एक वैल्यू ही पिकअप टूल के थ्रू हमें यहाँ पर पास करानी है। हमें जाना होगा data validation पर और यहाँ से चुनना है अलाउ में लिस्ट ऑप्शन को। जैसे ही हम लिस्ट ऑप्शन लेंगे हमसे पूछा जाएगा सोर्स क्या-क्या है, आप क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर लिस्ट में डालना चाहते हैं। हमें उन दोनों को सिलेक्शन कराना है। सिलेक्शन कराने के बाद जैसे ही हम ओके प्रेस करेंगे यहाँ एक चेक, अ, कॉम्बो बॉक्स हमें दिखाई देगा और उसमें से जो भी हम क्लिक करेंगे वो हमारा यहाँ पर चेंज हो जाएगा टाइप ऑफ लोन।
ईयर यहाँ पर 10 टू 15 हमें डालना है। Data validation पे फिर से जाना है, हमें होल नंबर लेते हुए बिटवीन कर देना है यहाँ पर 10 टू 15। तो वही कंसेप्ट है जो हमने अभी पीछे देखा था। अब यहाँ पर टर्म लोन है तो 12%, ओवरड्राफ्ट है तो 15% हमें डालना है। कंडीशन हमें यहाँ पर लगानी है इफ अगर हमारे B5 की वैल्यू में ओवरड्राफ्ट है तो हमें यहाँ पर डालना है 15%, और अगर ऐसा नहीं है तो हमें लेना है 12%। तो पहली कंडीशन अगर ट्रू नहीं होगी तो बाय डिफ़ॉल्ट दूसरी कंडीशन यानी कि टर्म लोन की कंडीशन के अकॉर्डिंग 12% यहाँ पर दिख जाएगा। आप होम से यहाँ से परसेंटेज पे क्लिक करके इसे परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। नॉर्मली हमने यहाँ पर ईयर डाल दिया 11 और यहाँ पर जैसे ही हम ओवरड्राफ्ट को टर्म लोन में बदलेंगे हमारी यहाँ से इंटरेस्ट पर एनम चेंज हो जाएगी। तो as per type of loan हमारा इंटरेस्ट रेट यहाँ पर चेंज हो रहा है। अब सिंपल हमें फार्मूला लगाना है इंटरेस्ट का, तो हमारा इक्वल के साइन के साथ loan amount multiply year multiply हमारा इंटरेस्ट पर एनम, ये हमारा यहाँ पर इंटरेस्ट आ चुका है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर, जिसमें यहाँ पर कुछ बच्चों के मार्क्स हैं, टोटल मार्क्स हैं और नीचे की तरफ आप देखें सिलेक्ट स्टूडेंट नेम का एक हमें यहाँ पर लिस्ट डालनी है, जैसे हमने अभी पीछे डाली थी टर्म ऑफ लोन के लिए। यहाँ हमें स्टूडेंट नेम की लिस्ट डालनी है और उस स्टूडेंट नेम में से हम जिस नाम को सिलेक्ट करेंगे उसके डेटा को हमें यहाँ पर डिस्प्ले कराना है। ऊपर से सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम की वैल्यू को हमें यहाँ पर लेना है यूजिंग वी लुकअप, एंड हमें रैंक फार्मूला लगाते हुए यहाँ पर रैंक भी कैलकुलेट करना है। अब सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें जाना है डेटा टैब पे data validation पर और यहाँ से अलाउ के अंदर से लेना है लिस्ट। जैसे हम लिस्ट लेंगे हमें सोर्स के अंदर स्टूडेंट नेम को सिलेक्ट करा देना है एंड यहाँ पर ओके क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके क्लिक करेंगे यहाँ पर हमारे कॉम्बो बॉक्स आ चुके हैं। जिस वैल्यू को हम ले यहाँ पर उनके मार्क्स ऑब्टेन्ड और टोटल मार्क्स हमें डिस्प्ले हो। मार्क्स ऑब्टेन्ड निकालने के लिए हमें फॉर्मूला लगाना होगा वी लुकअप, और वी लुकअप लगाते हुए जो लुकअप वैल्यू है वो रहेगी स्टूडेंट का नाम, क्योंकि इसी नाम के अकॉर्डिंग जो भी सेल में होगा नाम उसका हमें डेटा सर्च करना है ऊपर लिस्ट के अंदर से।
जैसे ही हम कोमा प्रेस करेंगे हमसे पूछा जा टेबल एरे से मतलब हमारा सारा डेटा जिसमें से हमें डेटा सर्च करना है, और ये जो मार्क्स ऑब्टेन्ड है ये हमारे सेकंड कॉलम में एग्जिस्ट करता है स्टूडेंट नेम, उसके अकॉर्डिंग हम डेटा को सर्च करना चाहते हैं सेकंड कॉलम से। तो जैसे ही हम कोमा प्रेस करेंगे कॉलम नंबर हमें देना है और एग्जैक्ट मैच के लिए ज़ीरो हमें अप्लाई करते हुए पैरेंथेसिस को क्लोज करना है और करना है एंटर प्रेस। तो रौनक का डेटा हमें दिख चुका है। इसी तरीके से अगर हम जिस नेम को सिलेक्ट करेंगे उससे रिलेटेड हमारे मार्क्स ऑब्टेन्ड हमें सेल में शो करेंगे। सेम एज हमें टोटल मार्क्स देने हैं और जैसा कि हम देख सकते हैं टोटल मार्क्स हमारा थर्ड कॉलम में है और सेम हमारा यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन्ड करता है। हम इसको भी फैच कर लेते हैं वी लुकअप फॉर्मूला लगाते हुए। लुकअप वैल्यू हमें रखना है स्टूडेंट नेम, कॉमे के बाद हमें सिलेक्शन कर लेना है डेटा का, जिसमें से थर्ड कॉलम के डेटा को हमें निकालना है अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट नेम, और कॉमे के बाद ज़ीरो प्रेस करते हुए एंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर हमारा टोटल मार्क्स और मार्क्स ऑब्टेन्ड हमें मिल चुका है। जिस स्टूडेंट को हम सिलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर डेटा सर्च हो जाएगा। टोटल मार्क्स के बाद परसेंटेज निकालने के लिए हमें यहाँ पर जितने भी मार्क्स ऑब्टेन्ड हुए हैं उसको डिवाइड कर देना है टोटल मार्क्स के साथ, और ये हमारा परसेंटेज मिल चुका है। साथ ही साथ अगर हम रैंक भी पता करना चाहते हैं कि कौन टॉपर है फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे, उसके लिए हमें लगाना है रैंक फार्मूला, और रैंक फार्मूले के अंदर हमें यहाँ से नंबर पूछा जा रहा है। तो नंबर में हमें देना है जितने उसके मार्क्स आए हैं और उसको वो मैच करेगा इन डेटा के अंदर से, यानी कि जो भी मार्क्स ऑब्टेन्ड उसके हैं उस डेटा के अकॉर्डिंग उस क्या रैंक एग्जिस्ट करती है वो हमें चेक कराना है। एंटर प्रेस करते ही यहाँ पर विशाल फिफ्थ नंबर पे है। अगर हम चेक करें रौनक, तो रौनक है फर्स्ट नंबर पर, नीलेश फोर्थ नंबर पर। इसी तरीके से हम डेटा की अकॉर्डिंग रैंक को भी सर्च करा सकते हैं। आगे आने वाले क्वेश्चंस में हम डेट से रिलेटेड वैलिडेशन और अलग-अलग कंडीशंस के अकॉर्डिंग वैलिडेशन को भी सीखने वाले हैं। साथ ही साथ अगर कोई नंबर हम डुप्लीकेट यूज करते हैं बिल नंबर के लिए तो वो हमें वार्निंग देगा this invoice number already done, और उस तरीके की वैलिडेशन हम कैसे लगाएं ये सब हम आने वाली वीडियोस में सीखने वाले हैं। वीडियो आपको कैसा लगा आप लाइक करके एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो भी आपके डाउट्स या क्वेरी है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और एडवांस एक्सेल सीखने से रिलेटेड और भी वीडियोस के लिए आप वेबसाइट www.selfadhyayan.in पर विजिट कर सकते हैं, जहां 100 से ज़्यादा वीडियोस हैं advance Excel with MIS reporting और बहुत सारे असाइनमेंट आपकी प्रैक्टिस के लिए।